गुड मॉर्निंग बच्चा सब, तो फिर से स्वागत है आप सबका हमारे अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम गार्डियन में। देख सकते हो स्क्रीन पर और थंबनेल देख लिया होगा। आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कैसे एग्जाम में आंसर लिखे जिससे कि एग्जामिनर जो है वो हमारा मार्क्स को ऐसे ना काट से, जो कॉपी चेक करे वो मार्क्स हमारा कम से कम काटे। आज ये जरूर सीख लो और सीख के जाना। मैं ये गारंटी नहीं दूंगा, मैं ये कहूँगा नहीं कि आप अगर ऐसे लिखोगे तो 95 प्लस आ जाएगा, ऐसा मैं नहीं लिखने वाला नहीं, मैं आपको बोलने वाला हूँ, ठीक ना। जो आपको बहुत सारा यूट्यूब पर मिल जाएगा, ऐसे लिखो 95 प्लस, ऐसे लिखो 100 प्लस, ऐसे लिखो 95, ऐसे लिखो 90 प्लस, तो मैं ऐसा नहीं बोला बोला। हाँ, इतना ज़रूर कहूँगा कि अगर आपका वो क्वेश्चन का आंसर नहीं आ रहा होगा और अगर मार्क्स कटने वाला आपको लगेगा तो वो मार्क्स मैं कटने नहीं दूंगा। अगर आप ये जो अभी मैं बताऊंगा इसको आप फॉलो करोगे तो ये आप लोग के साथ ऐसा हो सकता है कि आपका रिजल्ट अच्छा जाए, ठीक है, चाहे वो टेंथ क्लास हो या ट्वेल्थ क्लास हो। पर बेसिकली अभी मैं ट्वेल्थ क्लास लोगों के लिए बता रहा हूँ, टेंथ लोग के लिए एक स्पेशल वीडियो लाऊंगा, लेकिन हाँ यही आप अगर फॉलो करोगे टेंथ वालों भी तो ये आप लोग का ऐसे बेनिफिट होगा, ठीक है। इसमें how to write answers in exam to get better marks, ये तो आपका कॉमन टॉपिक है जो कि मैं बताऊंगा। आप अगर इसको फॉलो करते हो तो आपको ऐसे जो नंबर कटने वाला होगा वो आपका कम कटेगा, ना भी कट सकता है, ठीक। और दूसरा जो टॉपिक इसमें हम डील करेंगे वो इंग्लिश क्लास ट्वेल्थ के क्वेश्चन के टाइप्स को ऐसे डील कर दे रहे हैं कि किस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछेंगे ताकि आप लोग ऐसे तैयार रह जाओ, तैयारी ऐसे आपका हो जाए। तो ट्वेल्थ वालों इंग्लिश का जो ये देखने आए हो, जंप कर रहे ना, चाहते हो कि मार्क्स अच्छा आए, चाहते हो कि बेटर परफॉर्मेंस हो, चाहते हो कि मार्क्स हम गेन करें, अच्छे मार्क्स से पास करें, नहीं भी पढ़े तो फिर भी अगर अच्छा मार्क्स आए तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है, देख करके जाना, ठीक ना, बार बार फिर ये वीडियो नहीं मिलता। देखो how to write answers in exam से पहले ये देख लो आपका इंग्लिश का क्वेश्चन टाइप्स कितने तरह का क्वेश्चन रहेगा, किस तरह के क्वेश्चन रहेंगे। तो देखो जो आपका Board Exams में क्वेश्चन टाइप से पहले ये देख लो, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है, एकदम जो टॉपिक है उसको जल्दी से जल्दी देख लो। जो कितने तरह के क्वेश्चन रहेंगे तो देखो सेक्शन ए और सेक्शन बी में रहेगा, ठीक है, बोर्ड के तहत। अगर बोर्ड का माने तो ये दो तरह का क्वेश्चन रहेगा, और मैं कहूँ तो सेक्शन सी तक बांट लो, अगर आपको आसानी हो तो सेक्शन सी में बांट लो, सेक्शन सी में ही बांट लो ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो। दो तरह का जो ये सेक्शन है जो बोर्ड में रहेगा उसको समझा देता हूँ, और फिर मैं अपना तुम्हें बता दूंगा ट्रिक, जैसे कि सेक्शन सी में डाल लेना तो आपको आसानी होगा पढ़ने में, ठीक है। तो चलो ये क्वेश्चन पहले हम लोग टाइप समझ लेते हैं, कितने तरह के क्वेश्चन आएंगे, कैसे क्वेश्चन आएंगे, ठीक। चलो तो सबसे पहले जो आता है सेक्शन ए, सेक्शन ए को देखो, जल्दी जल्दी देखेंगे, ठीक है। बहुत सब बच्चे लोग का डिमांड था कि सर कैसे लिखना है आंसर एग्जाम में, वो आप ऐसे बताइए, और कैसे टाइप का क्वेश्चन आता है वो बताइए, तो इसके लिए ऐसे वीडियो ला रहे हैं, देख करके जाना। चलो सेक्शन ए में आपका जो क्वेश्चन रहेगा वो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा, ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा। 2021 की अगर बात करें तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपका 70 रहेगा, 70 क्वेश्चंस रहेंगे ऑब्जेक्टिव में आपके हर सब्जेक्ट में। और ये जो बताऊंगा आप ये हर सब्जेक्ट में फॉलो करना, हर सब्जेक्ट में फॉलो करना, देखना मार्क्स आपके अच्छे आएंगे। मैं ये लिख कर दे सकता हूँ, अगर ऐसा फॉलो करते हो जो भी बताऊंगा तो मार्क्स आपके अच्छे आएंगे ही आएंगे। टीचर आपको नहीं काटेगा नंबर, आपको देगा मार्क्स। अगर बिहार बोर्ड के स्टूडेंट हो तो 100% गारंटी कि वो आपको मार्क्स देगा ही देगा, ठीक है। नहीं भी आंसर आएगा आपको तो भी अगर आप जो ही बताऊंगा वो अगर लिख दोगे तो आपके मार्क्स मिलेंगे, याद रखना। चलो, तो 70% आपका यानी कि 70 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव जिसमें से बनाने होगा आपका 50, इंग्लिश की बात कर रहे हैं, ठीक है। मैं जो सेक्शन ए है ऑब्जेक्टिव टाइप, इसको दो भागों में बांट दो, आपको इसको बांट दो पी क्यू में, ठीक। पी में आपका जो रहेगा ऑब्जेक्टिव में ही, ये आपका ग्रामर सेक्शन से रहेगा, ग्रामर सेक्शन से रहेगा। और जो क्यू में रहेगा ये आपका बुक से रहेगा, बुक के इंटेक्स के रहेगा, बुक से रहेगा, ठीक है। तो सेक्शन ए में भी दो भाग, एक तो ग्रामर से क्वेश्चन पूछेगा और दूसरा आपसे पूछेगा बुक का ऑब्जेक्टिव। बुक का ऑब्जेक्टिव आपसे पूछेगा कम से कम 23 टू 24 या 25 आपसे बुक से पूछेगा 25 ऑब्जेक्टिव। अगर बुक का आपने पढ़ा होगा तो मैंने लाइन बाय लाइन पढ़ाया हुआ है बुक, एक भी ऑब्जेक्टिव नहीं छूटेगा। प्लस ऑब्जेक्टिव का वीडियो भी मैंने डाला हुआ है, पढ़ लेना, बुक का एक भी ऑब्जेक्टिव नहीं छूटेगा भाई, लिखित, ठीक है। उसके बाद ये ग्रामर की तरफ आते हैं। ग्रामर का मैं एक ट्रिक बता दूंगा आप लोग को, जिससे कि आप लोग ऐसे, वैसे इसका तो कोई ट्रिक होता नहीं है, लेकिन टेंथ के बेसिस पे अगर पढ़े हुए होगे तो कुछ बता दूंगा जिससे कि आपका ग्रामर मजबूत हो जाएगा और अच्छा लिख करके आप आओगे ग्रामर में। तो ये हो गया सेक्शन ए के बारे में, इतना आपको मिलेगा, ठीक है। किस टाइप के क्वेश्चन आ रही है तो देख लिए। चलो सेक्शन ए में, सेक्शन बी में आते हैं तो मैं अपने मोबाइल का इस्तेमाल करने वाला हूँ, उसमें मैंने टाइप्स बना करके रखे कि कैसे क्वेश्चन आएगा, ठीक। सेक्शन बी आपका सब्जेक्टिव टाइप है, सेक्शन बी सब्जेक्टिव टाइप है। थोड़ा गंदा हो गया ना बोर्ड, सेक्शन बी थोड़ा सब्जेक्टिव टाइप है, ठीक है। चलो देख लेते हैं, मैं अपना ओपन कर लेता हूं। देखो सेक्शन बी जो है वो आपको जो सब्जेक्टिव टाइप है उसमें क्या क्या रहेगा वो देखो, ठीक है।
चलो सेक्शन बी देख लेते हैं। जो आपका बुक जो कैटेगरी कैटेगराइज किया है उसके हिसाब से बता देता हूँ, उसके बाद फिर मैं कैटेगराइज कर दूंगा, उस हिसाब से आप पढ़ना। सेक्शन बी में पहला जो टाइप का क्वेश्चन रहेगा वो आपका रहेगा ऐसे लिखने को आएगा। क्या आएगा? ऐसे लिखने को आएगा, कहीं से भी आ सकता है, कोई भी। मैं लेकिन एग्जाम से 10 दिन पहले 5 ऐसे या 4 ऐसे छोड़ो, 3 ऐसे बता दूंगा, अगर रट भी गए एक ऐसे आ जाएगा, आप लिख करके चले आओगे, ठीक है, इस बात की पूरी गारंटी देता हूं, ऐसे आएगा। दूसरा आता है एक्सप्लेन, ठीक है, एक आता है आपका पोइट्री से और एक आता है प्रोज से, ठीक। इसमें एक्सप्लेन कहने का मतलब पोएट्री सेक्शन का कोई किसी भी चैप्टर से 2-4 लाइन उठा करके लिख देगा और बोलेगा एक्सप्लेन करो, 5 नंबर। फिर प्रोज सेक्शन से कोई 2-4 लाइन उठा करके लिख देगा, बोलेगा एक्सप्लेन करो, 5 नंबर। तो ये 2 क्वेश्चन हो गया, एक तो ऐसे, ठीक है, ये एक्सप्लेन। पोएट्री सेक्शन का अगर 3 टॉपिक बता दिया जाए, 3 अगर वो उसको आप रट करके जाते हो, 3 में से एक तो एकदम डेफिनेटली है कि हर बार आता है, आप बना करके आओगे एकदम गारंटेड के साथ बोलूँगा, नहीं छूटेगा आपसे, ठीक है, उसका भी वीडियो आएगा। तो ये हो गया, ठीक है, ये तो कोई दिक्कत नहीं होगा, कोई डाउट। इसके बाद देखो क्या आता है, ऐसे हो गया, एक्सप्लेन हो गया, ठीक है। अब चलो देखते हैं कि और क्या क्या क्वेश्चन इसमें इंक्लूड किया है वो देख लिया जाए, उसके बाद ऐसे हम लोग चलते हैं, ठीक। कहाँ गया, चलो जो नेक्स्ट दिया है वो देख लो। इसके बाद आपका जो देता है वो क्या देगा, तो ये तो ऐसे हो गया, एक्सप्लेनेशन देख लिया कि ये दो पोएट्री से दे, इसमें से दे दे, कोई का एक एक्सप्लेनेशन देगा। फिर आपका जो क्वेश्चन देता है एक लेटर आता है, ठीक है, लेटर लिखो या फिर एप्लीकेशन लिखो, ये दोनों में से कोई एक आएगा 5 नंबर में से, ठीक है, लेकिन कंफर्म है दोनों में से कोई एक और करके देता है, ठीक है। उसके बाद आप लोग का आएगा आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, जो कि बुक के अनुसार रहेगा। आंसर द फॉलोइंग जो कि बुक के अनुसार रहेगा, जो बुक आपने पढ़ा उसके हिसाब से आंसर देना होगा। उसके बाद देखो, उसके बाद आप लोग का आएगा कि समरी लिखना होगा, समरी लिखने को आएगा आपको, समरी लिखने को आएगा। एक आएगा पोएट्री से, दूसरा आएगा प्रोज से, ठीक है। नेक्स्ट आएगा आप लोग का कि नोट्स लिखिए, शॉर्ट नोट्स लिखने को दे सकता है आपको, short notes, right, short notes, कोई भी एक टॉपिक दे देगा, उस, उस पर आपको ऐसे उस टॉपिक के अनुसार आपको ऐसे लिखना होगा, शॉर्ट नोट्स कोई भी एक टॉपिक दे देगा। लास्ट आएगा आपका दो और क्वेश्चन आता है, राइटर का नाम और राइटर का जो बुक है वो क्या-क्या लिखे, वो मैच द फॉलोइंग आता है, जो आपका मैच द फॉलोइंग आएगा, मैच द फॉलोइंग, या फिर आप लोग ट्रांसलेशन बना दो, दोनों में से कोई एक ऑप्शन आता है, मैच द फॉलोइंग या फिर ट्रांसलेशन। और लास्ट में एक पैसेज देगा आप लोग को, लास्ट में एक पैसेज देगा जिसको कि लॉन्ग पैसेज रहेगा, उसको आपको अपने व-, अपने वर्ड में संक्षेप करके शॉर्ट करके लिखना होगा। तो देखो क्या क्या पढ़ना होगा सेक्शन बी में। सेक्शन बी में ऐसे देखेंगे, जल्दी जल्दी देखेंगे, सेक्शन बी में ऐसे देखेंगे, फिर एक्सप्लेनेशन देखेंगे, पोएट्री सेक्शन से दो चार लाइन देगा, प्रोज सेक्शन से दो चार लाइन देगा, उसको ऐसे एक्सप्लेन कर देंगे। लेटर या एप्लीकेशन में से कोई एक हम लोग को लिखना होगा। उसके बाद आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, ठीक है, फिर समरी लिखिए, किसी पोएट्री सेक्शन से एक देगा या फिर प्रोज सेक्शन से देगा। उसके बाद मैच द फॉलोइंग देगा और जो है नो, नोट्स लिखना होगा, लास्ट में फिर ट्रांसलेशन देगा। आप ये मैच द फॉलोइंग या ट्रांसलेशन में से कोई एक बना सकते हो, आपकी मर्जी है। तो देखो इसको दो भागों में बांट लो आप, कितने भागों में बांट लो, दो भागों में बांट लो। मैं फिर से लिख देता हूँ, चलो ठीक, ठीक ना, दो भागों में बांट लो, एक को ग्रामर कर दो पूरा और एक को ऐसे पूरा का पूरा ऐसे आप क्या कर दो कि आपका जो चैप्टर वाइज है उसको कर दो, ठीक है। चलो अभी मैं क्वेश्चन के टाइप्स बता रहा हूँ कि किस तरह के क्वेश्चन आते हैं, कैसे आपको क्वेश्चन का आंसर देना है वो नहीं बता रहा हूँ आपको, ऐसे किस तरह के क्वेश्चन आते हैं वो बता रहा हूँ, खास करके इंग्लिश का बता रहा हूँ। और बाकी ये आप हर सब्जेक्ट में अपना सकते हो, हर सब्जेक्ट में। चलो तो सेक्शन बी और सी कर देते हैं, क्या कर देते हैं, सेक्शन बी और सेक्शन सी। इसमें आप जितना भी बुक का है, बुक वाले को ऐसे इंक्लूड कर लो और ग्रामर कर लो, ग्रामर कर लो। क्या क्या आ जाएगा भैया, तो देखो इधर से एसे आ जाएगा, एप्लीकेशन आ जाएगा, ठीक है, लेटर आ जाएगा, पैसेज आ जाएगा, ठीक है, नोट्स आ जाएगा, शॉर्ट नोट किसी एक पर लिखना होता है। तो ये इतना सब आपका ग्रामर में जो सेक्शन सी बुक सिर्फ दो ही भाग, आपका जो बोर्ड है वो दो ही भाग में बांट देगा, section A section B, objective और नॉन ऑब्जेक्टिव, ठीक। लेकिन मैं इस तरह से बांट दे रहा हूँ। उसके बाद बुक के तरफ से एक्सप्लेन पता ही है क्या, पोएट्री और, और प्रोज, फिर आंसर द फॉलोइंग, फिर राइट द समरी, समरी किसी एक का लिखना होता है और एक्सप्लेन करना होता है आपका जो दिया जाता है बस वो। तो इतना सब आपको ऐसे काम कर लेना है तो आपका पूरा का पूरा जो है वो अच्छे से जाएगा। और लास्ट इसमें है मैच द फॉलोइंग, जो कि जो कि आपके बुक का राइटर के अनुसार से देता है, और लास्ट में इसमें होता है ट्रांसलेशन। पांच एकदम सिंपल सिंपल ट्रांसलेशन देते हैं, ठीक है। आप और करके दोनों में से कोई बना सकते हो। तो क्वेश्चन का टाइप समझ में आया कि कैसे क्वेश्चन का आपको टाइप देगा बनाने के लिए Board Exams में, यही आपका टाइप रहेगा बनाने के लिए। तो देख लिए, आई होप कि समझ गए होंगे। मेन मोटो के लिए अगर अभी तक इस वीडियो पर आप टिक गए हो तो एकदम मैं समझ गया कि आप इसी के लिए रुके होंगे कि कैसे आंसर लिखना है एग्जाम में, ताकि एग्जामिनी जो है, एग्जामिनर जो है वो नंबर हमारा ना काट सके। आप इसी के लिए रुके होगे, रुके होगे तो इसके लिए तो कम बच्चे हैं, लेकिन इसके लिए जरूर रुके होगे, रुके हो तो कुछ भी देखो, मुझे पता नहीं व्यूज इसमें पाँच जाए दस जाए, लेकिन हाँ जितना लोग भी इस वीडियो को देखेगा, चाहे पाँच लोग देखे दस लोग देखे, ये जरूर उनके लिए फ्यूचर जो एग्जाम देंगे ना हर सब्जेक्ट का, वो सोचेंगे और ज़रूर सोचेंगे कि हाँ किसी सर ने मुझे ऐसा बताया था कि ये ऐसे काम करना चाहिए तो मेरा ऐसे अच्छा मार्क्स आएगा। देखो सारे लोग बोलेंगे ऐसे करो वैसे करो, ठीक, जो जैसे करना करना। एक चीज़ ध्यान देना, आपका जो एग्जाम बोर्ड सेंटर पे जाओगे देने तो आपको जो कॉपी देता है वो इतना इनफ होता है ट्वेल्थ और टेंथ लोगों के लिए, इतना इनफ होता है कि सारा आंसर आराम से लिखा जा सकता है, एक्सेप्ट मैथ्स। मैथ्स को छोड़ करके। मैथ्स हो सकता है कि थोड़ा सा पेज कम पड़ जाए, लेकिन बाकी सब्जेक्ट में पेज कम नहीं पड़ेगा, ठीक है। कोशिश आपको ये करना है कि अगर किसी का आंसर दे रहे हो, अगर शॉर्ट आंसर दे रहे हो तो एक पेज में कोशिश करना रे बउआ कि एक पेज में सिर्फ एक आंसर दे, नहीं तो दो आंसर दे। अगर शॉर्ट लगता है कि हाँ अट सकता है दो, एकदम नीट एंड क्लीन। आंसर नहीं आ रहा है कोई दिक्कत नहीं है, आंसर नहीं आ रहा है, सोच लो कोई क्वेश्चन का आंसर नहीं आ रहा, कोई दिक्कत नहीं है, उसका भी बता रहे क्या करना है। आंसर नहीं आएगा कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सबसे पहले ध्यान देना है कि अपना कॉपी जितना हो सके उतना नीट एंड क्लीन होना चाहिए। आपको एक रफू तक नहीं करना है, ठीक ना। अगर तुम एकदम डल बच्चे हो, सोच रहे हो ये करो वो करो, एकदम डल भी हो, तो ध्यान से देखो क्या करना। जो क्वेश्चन देगा ना रे बउआ, क्वेश्चन में आधा आंसर होता है, ठीक है, शॉर्ट में तो नहीं लेकिन लॉन्ग में होता है, शॉर्ट में नहीं लेकिन लॉन्ग में होता है। लॉन्ग का आंसर के साथ ही आप क्वेश्चन के साथ ही आप आंसर के साथ खिलवाड़ कर सकते हो, आंसर लिख सकते हो। करना क्या, पहला तो एकदम आपको यही करना है कि एकदम नीट एंड क्लीन कॉपी रखना है, ताकि एग्जामिनर आपको कॉपी खोले तो बोले हाँ बच्चा पढ़ा होगा। अगर गौर से नहीं भी देखा, राइटिंग देखा, आपका राइटिंग जितना आपका नीट एंड क्लीन होगा, हो सकता है कि खुश होकर के जल्दी चेक करे, कॉपी नंबर दे देकर दे देगा, और देता भी है। अगर बिहार बोलो तो देता भी है, ये लिख लो, एकदम देता है। तो कोशिश करना है सबसे पहले आपको कि एकदम नीट एंड क्लीन कॉपी रखना है, और एक पेज में सिर्फ एक ही का आंसर दे। अगर शॉर्ट टाइप है तो दो आंसर दे देना, लेकिन उससे ज़्यादा मत देना कि यार चलो एक पेज में चार पांच लिख लेते, नहीं नहीं बिल्कुल मत करना। एक पेज में दो का ही आंसर देना, मैक्सिमम दो देना, और अगर लॉन्ग है तो सिर्फ एक देना और नेक्स्ट पेज में लिखना।
और क्वेश्चन का नंबर जो है, नंबरिंग बहुत ध्यान से देना, नंबरिंग बहुत ध्यान से देना, जो क्वेश्चन दिया होगा उसको ध्यान से लिखना। और कोशिश करना कि मान लो ये हम तुम ये गलती लिख दिए, ठीक है, मान लो ये टाइप्स तुम गलती लिख दिए, तो ऐसे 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 करके काट कूट मत करना, बिल्कुल नहीं करना। अगर तुमसे गलती हो गया तो देखो क्या करना, अगर तुम स्पेलिंग गलती कर दिए, कुछ कर दिए, तो ये जो मान लो ये टाइप लिखे थे ना, इसको बस ऐसे काट देना, देखो ऐसे, बस ऐसे, ठीक है। और बाकी रफू उफू मत करने लगा तुम सुइया धागा लेकर के आए या, या, या ऐसे मारेंगे एकदम स्टाइल मारेंगे, ना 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 ना, ये मत करना, एकदम बस सिंपल सा काट देना, ठीक है, ताकि एग्जामिनर आपको ऐसे मत समझे कि उल्लू है, ठीक है। तो बस ये हल्का सा काट देना, ये इतना आपको करना है नीट एंड क्लीन रखने के लिए। और क्या एक पेज में सिर्फ और सिर्फ एक ही का आंसर देना है, तो मैक्सिमम दो का आंसर देना है। ये पहला था रामबाण, जिसको संजीवनी बूटी कह सकते हो, ये था। और जितना अच्छा सजा करके जितना सुंदर कॉपी लिखोगे उतना आपके लिए बेनिफिट होगा, ये मैं बता दे रहा हूँ, ठीक। दूसरा, अब मेरे पास आया कि सर हमको तो आंसर ही याद नहीं, तो अब क्या करें। तो ध्यान देना, किसी न किसी जो अगर क्वेश्चन तुमको ध्यान में है, उस क्वेश्चन से रिलेटेड तुमको थोड़ा सा भी बात याद है, एकदम इतू सा भी बात याद है, और नहीं भी याद है, एकदम इतनू सा भी थोड़ा सा भी क्वेश्चन सजा लेना अच्छे से। अपने लैंग्वेज में तो क्वेश्चन लिख सकते हो, क्वेश्चन को लॉन्ग कर दो, अपने लैंग्वेज में लिख करके उसको लॉन्ग कर दो। और पहला लाइन जो पहला लिखोगे ना, मान लो जो पहला टाइप लिख रहे हो, ऐसा लिखना क्वेश्चन में से निकाल करके। क्वेश्चन देखोगे तो अगर मान लो पूछा व्हाट इज योर नेम, तो लिखते हैं माय नेम इज, सजाने के लिए लिखते हैं ना माय नेम इज। तो यही चीज पहला तो आपका इंप्रेशन बना देगा, चलो इसको थोड़ा बहुत आता है, दो नंबर का होगा तो चलो अगर आगे आंसर थोड़ा सा गलत है दो नंबर नहीं देगा, आधा नंबर या एक नंबर दे देगा, नंबर नहीं कटेगा, नंबर मिलेगा। तो ध्यान देना क्वेश्चन के साथ क्या करना है, क्वेश्चन को उठाना आराम से और अपने लैंग्वेज में उसको बना देना, क्वेश्चन को लॉन्ग करके क्वेश्चन लिख देना, ठीक है, क्वेश्चन लिख देना, एक डेढ़ लाइन लिख देना आराम से अपने लैंग्वेज में बना करके। उसके बाद अगर हल्का भी टॉपिक याद है, थोड़ा सा भी कुछ याद आता है कुछ भी उसके बारे में, या वो लगता है कि हाँ ये नाम के बारे में पूछ रहा है, तो कुछ भी उसमें डाल देना, एक दो लाइन बढ़ा देना, ताकि ऐसे एग्जामिनर आपको नंबर दे सके, और देगा, एकदम देगा अगर आप ऐसे क्वेश्चन को अपने लैंग्वेज में बना दोगे तो। सारे में ये आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा, आपको ना नंबर ऐसा मिल जाएगा, ठीक है। तो यही जो टेक्निक था आप अपना सकते हो, एकदम आंख बंद करके इसको अपना सकते हो। लेकिन ध्यान देना कि क्वेश्चन को सजाने का तरीका होना चाहिए आपके पास, आपको लिखना आना चाहिए कि हम कैसे क्वेश्चन लिख सकते हैं, आपको अपना लैंग्वेज बनाना होगा, वरना फिर तो ये कहानी खत्म। लेकिन पहला वाला तो रामबाण है, आपका संजीवनी बूटी है। जितना ज़्यादा नीट एंड क्लीन कॉपी होगा, पेज इतना आता है कि आप एक पेज में एक क्वेश्चन लिख सकते हो, आराम से लिख सकते हो। अब बड़ा बड़ा कोशिश करना कि बोल्ड बोल्ड अक्षर में लिखे, बड़ा बड़ा। अब ये नहीं कि कैपिटल लिखे, नहीं नहीं नहीं, बड़ा बड़ा लिखे ताकि एग्जामिनर अच्छे से देख सके, बहुत पेज रहता है, आराम से लिखना, पूरा दिल खोल के पूरा भड़ास निकाल देना पेपर पे जो लिखना हो। लेकिन सबसे बड़ा बात याद रखना, ये जितना बोलेगा आंसर लिखने को उतने ही वर्ड में लिखना, टिप ऑफ द टंग लिखना, जो बोलेगा सटीक लिखना, ज़्यादा खींचना नहीं, ये वो दिस डैट मत करना, खींचना नहीं, बस स्टॉप कर देना। हाँ, जिसका आंसर नहीं आए उसमें जरूर कर सकते हो, उसमें कर सकते हो, उसमें तुमको नंबर डेफिनेटली मिलेगा, 200% की गारंटी, उसमें तुमको ऐसे नंबर मिलेगा ही मिलेगा, नहीं कटेगा। जहां आपको अगर 40 आने वाला होगा वहां 60 आ जाएगा, ये लिख लेना, ठीक है। अगर आंसर ना आ रहा होगा तब की बात कर रहे हैं। तो यही था कि आपका क्वेश्चन टाइप कैसे होंगे, किस तरह के आपको क्वेश्चन पूछेगा और कैसे आपको आंसर लिखना है। आई होप सो कि वीडियो पसंद आया होगा। मैं जानता हूँ ज़्यादा लोगों के पास ये वीडियो जाएगा नहीं, ज़्यादा लोग इसको देखेंगे नहीं, लेकिन फिर भी जो लोग देखेगा अगर वो इस टेक्निक को अपना लिया, मैं दावे के साथ कहूँगा कि उनका एग्जाम बहुत अच्छा जाएगा, उनको नंबर भी बहुत अच्छा मिलने वाला है, ठीक है। एक और वीडियो आएगा इसी टॉपिक से रिलेटेड, अगर चाहिए होगा तो कमेंट करना, जितना लोग भी देखो और शेयर कर देना कि शायद किसी कोई फेल होने वाला हो तो बच जाए, कि अच्छा नंबर से भी पास हो जाए, तो देखेंगे। और हाँ, एग्जाम तो होगा, कब होगा वो देखा जाएगा, अभी तो एग्जाम का डेट शीट आया नहीं है, न्यू डेट शीट बना नहीं है, तो अपना तैयारी करते रहो। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो आई होप सो कितना समझ में आ गया, समझ में आ गया तो सपोर्ट करो, और क्या बोल सकते हैं, ठीक है। वीडियो लेट के लिए इसके लिए माफ़ी, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए पढ़ते रहो, घर पर रहो और सेफ रहो। और ये टेक्निक जरूर अपनाना, आराम से अपनाना, बेझिझक अपनाना, कोई दिक्कत नहीं है, कोई डाउट नहीं होगा, कहीं नंबर कटने का कोई डर नहीं होगा, आराम से लिख सकते हो, ऐसा कर सकते हो। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ। और आपका हमारे इस वीडियो पर अपना बहुमूल्य समय देने के लिए फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। जब नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे धमाकेदार टॉपिक के साथ और फिर से ऐसे धमाका मचाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ और पढ़ते रहें। धन्यवाद।